तो आज है देए फूर एंड हम जा रहे है दिल्ली के लिए वापस तो अभी जाना ब्रेकफास करने नाद होके में रेडी हो गया हूं हर दिन की तरह लेट लती तरुन अभी तक रेडी में आ रहा है और वो नाएगा मम पापा रेडी है अभी नीचे नाश्चा करने जाना है ब्रेकफास करने तो उसके बाद आपको मिलते हैं गाड़ी पर जाते जाते हैं रस्ते में बात करते हैं तो हम चारों निकल पड़े अ यह चोटा सा ट्रेक करते होए और यह रहा हमारे चोटा सा घर तो अब हम जारे गाड़ी पे और कुछ काम तो इसलिए हम जल्दी निकल रहें वापर कुछ जादे बारी शो जोई तो पुरी गाड़ी तो गंदे हो रही है गाड़ी तो साफ करने सकते हैं तो सोच आके पीज़े ही साफ कर लेका है क्योंकि अब सीधा निकल रहे हैं यह से दिली गले रस्ते में घूखते फिरते खाते पीते चलेंगे अभी हमारी गाड़ी में रेंज है 142 अंद फुल करवार अब देखते हैं कितने में फुल होता है पहले साढ़ी चार में हुआ अब यथ हैए नक गाड़ी इंग तो है 1,81 सी रेंज तो देखता अब कितने में फुल होइगी गाड़ी तो चलो अब देखते कितने में फुल होती है फिर बताता हूँ तो कितने का कट लगा भी 3970 37 लीटर आया और अपनी रेंज क्या दिखा रहा है गाडिया हूँ वो गया फुल रेंज आ रही है 665 की तो चलो अब देखते हैं का स्टॉप होते हैं अग्लीया स्टॉप फ़ार मैं जाकर रहा है सफर कैसा है यह सफर इतनी डेवलप होगे हैं यहां पता भी नहीं लग रहा है क्या पाडो में गाड़ी चला रोड़ी इतनी बढ़िया बना दी चोड़ी चोड़ी और एक तम ब्रैंड नी रोड़े पनी भी इस साड़ी तो अच्छे सब्सक्राइब काली रोड और ना गड़े दिल्ली से कम गड़े होंगे अभी यहां पर है ना सब्सक्राइब और एक बार थोड़ी लास्ट थोड़ी व्यूज और देख लो पाड़ के नी तो बाद में तो दिल्ली में कर्मी में शड़ना है और अभी तो एसी भी अब दो अब दो अब अब बड़ी अगूम रहे हैं तो फाइनली हमाने फर्स्ट अप हमने लिया है वापास उतरते हैं शट्पुली में फिश और राइस काफी फेमस है दो फिश तो मैं खाता निए फिश के पकोड़े गाता नॉमल फिश तो वैसे खाता नहीं तो ममा घा खानेंगी तो उनको खान दो फिश उनका मंदा खानेगा तो चलते और कुछ उमको में खाते हैं अपने लायक तो यह रहा हमारा चिकन यहां पर है मम्मी के फिश फिश करी इसमें देख सकते हैं फुल फिश है छोटी-छोटी तो फूड इस ओकिया नॉट सो गोड नॉट देखाया जाए जियान से देखो क्था बढ़ा पश्व यह बहुत ही जाधा पढ़ा है कि यहां क्येहां के बस्टांड है डिलनी जाकिंशी डेह से तो चलो आगे चलते हैं गाडी में बैठते Can a guidance चाना हूंटि देखके विश की कहा भावीश तो हम जैसी दोड़ी आगे निकले हम को जंगल दिखा दोनों साइट जंगल और बीच में रोड इतनी सुंदर रोड रात को यहां काड़ी चलाने बहुत मज़ा आएंगे क्योंकि रोड में लाइट्स नहीं है बट आपकी गाड़ी की लाइट्स सेज हो तो आप बहुत इज चला सकते हैं 60-70 km per hour की स्पीड हमने मेंटेन कर रही थी इस रोड पे और काफी सुंदर रोड ना गड़े ना कुछ और हां इस वीडियो में थोड़ी सी वाइस ओगर रहेगी क्योंकि यह बहुत से क्लिप्स की पीछे सो आडियो गाया होगा डोंट नो वाई क्या इशू प्लीज कर ले ना इन फ्यूचर में ध्यान रखूंगा और इस वीडियो को देखो कितना सुनते रहे हैं यह गाड़ी जिसको चलाने का शौको बहुत इसली चला सकता है और बहुत अच्छे से चलाता है और मेरे पास तो यह कॉंपक्ट सुवी थी अगर सिडान हो तो और सिडान हो यह और अच्छी चला सकते हैं यह सेल टॉस ने काफी अच्छा पर्फॉम करा मेरे को कोई कमी नी लगी इस गाड़ी में अभी तक पेट्रोल में होने के बावजूद भी और आवरेज के मामले एक नंबर इसने ऐसे पहाड़ों में भी अराउंड अराउंड मेरे अच्छी तो थोड़ा साही और आगे गए थे जोड़ा जंगल बीच में रोल बड़ यहां की रोल एकदम थर्ड ग्लास क्यामरे में जस्टेज निव रवाट यहां इतने गड़े तागर आपको जागवार रेंजर ओवर वह वह भी गड़े फील करेगी आपको आपको महस और करीब करीब यहां से 200 km बचा है हमारा डेली वसंद्यार लगा रहा है बिसिकली घर का तो जाते है क्योंकि व्योग कम बना रहे है और ठक गया आते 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 गर्मी इतनी होगे न तो और जाह दिमाग खराब हो रहा है तो अब चलो आगे कहीं रुकेंगे नहीं तो आते हैं यहां डेली में तो उतर गए हैं यहां डेली में अच्छा लग रहा है और सामने देख सकते हैं उत्रान चल की एक बुलैरू चल रही है यह पहाडू से इतनी बुलैरू दिख रही है हमको पूछो मत यह वापस बुलैरू हमारा आ गया हम जस्ट इम स्ट्रोम कोई option है नहीं बट चलो दिल्या के अच्छा लगा अब चलो हम सीधा आपको घर पे मिलते हैं तो हम उत्राखंट से सेफिन साउंड वापस आ गए है लास्ट वीडियो मतलब लास्ट क्लिप इसले रिकॉर्ड नहीं हो पाई फोन के बाटी डाउन होगी थी उस टाइम ठग भी काफी गया था यार गाड़ी चलाते वे तो हम सेफिन साउंड डेली आ गए हैं अगर आपको मेरी लास्ट के तीन चार वीडियो और सीरीज अच्छी लगी हो उत्राखंट ट्रिप की तो प्लीज कमेंट डाउन बिलो और कुछ चीज गलत मतल लगी हो यार यार ऐसा हो स झानल थांग तैंग जो समच्छी